Hello everyone, welcome again to Lundvriditiman Last video हमने राजिस्थान के इतिहास और संस्कृती में Chapter No. 9 का Part 1 में हमने 15 Question कर लिये थे चलिए हम स्टार्ट करते हैं Question No. 16 से किस बोली का राजिस्थान में प्रमुक शेत्र प्रतापगड है? तो वह बोली है मालवी बोली Next देखिए निमाणी किस बोली की उपबोली है? तो यह मालवी की उपबोली है मालवी की उपबोली कौन सी है? निमाणी Next है Question No. 18 शेखावटी बोली का प्रमुक शेत्र कौन सा है? सेखावटी बोली का प्रमुक्षेत्र कौन सा है? तो चुरू, जुन्जुनू, सीकर और हनुमानगर्ड अगला देखिए वैली कृश्यन रुक्मनीरी रचना के रचना जो है किसने की कौन है रचना? आंसर है प्रतवी राज राठोड कुश्यन नमबर 20 भक्तिकाल की रचना राम रासो के रचेता हैं अगला है कुश्यन नमबर 21 साया जी जूला की रचना किसने की तो नाग दमन ने साया जी जूला की रचना की नेक्स्ट देखिए राजिया रासो रठा चकरिया रासो रठा भेरिया रासो रठा मोतिया रासो रठा आदी रचनाएं किस काल खंड की देन हैं तो ये सभी उत्तरमध्यकाल की देन हैं नेक्स्ट है राठोड रतन सिंग महेज दासोत री वचनिका की रचनाकार कौन है? तो आंसर है खिडिया जग्गा नेक्स्ट देखिए उर्दू वफार्शी शब्दों युक्त गद पद तुकांत रचना क्या कहलाती है? दवावेद नेक्स्ट देखिए राजिस्थानी साहित्य में जमाल क्या है? यह एक मात्रिक छंद है जमाल क्या है? चंद है नेक्स्ट जमाल चंद में कितने चरण होते हैं? जमाल चंद में कितने चरण होते हैं? तो इसमें पांच चरण होते हैं तो जो भी कुश्यन आप लोगों के लिए important थे इस chapter के लिए, वो मैंने आपको सभी करवा दिये हैं, तो ये एक-एक कुश्यन जो है, आप लोगों के लिए बहुत important रखते हैं, तो इसी तरीके से हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे, हम लोगों ने 9 chapter तक chapter भी पढ़ लिया है और question-answer भी कर लिये हैं, next, 10th और 11th, दो chapter ही आपके बाकी हैं, राजिस्थान के इतिहास और संस्कृति के अंदर 10th class में, तो ये सभी chapter आपके important है, क्योंकि syllabus में सभी chapter दो हैं, वो दिये गए हैं, तो इसी लिए आप लोग एक भी chapter जो है, वो इगनौर ना करें, सभी पहले इन्हें reading करें, उसके बाद इनके question-answer जो हैं, वो सुने, देखें, समझें और उसके बाद इन्हें learn करें, मिलते हैं next वीडियो में, इसी तरीके से thank you